स्वागत है एक बार फिर आपका अपने ही चैनल Hatkepredictor में। तो आज हम बात करने वाले हैं Auckland vs Central Districts का, जो कल Plunkett Shield का मैच होने वाला है। याद रखना ये चार दिन का टेस्ट मैचेस है, मतलब ये ओडीआई या फिर टी ट्वेंटी नहीं है, टोटल टेस्ट मैचेस रहेगा। फोर डेज खेला जाएगा, ट्वेंटी एथ से लेके थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक। पिच वही रहेगा जो Auckland ने लास्ट मैच खेला था एडन पार्क आउटर ओवल पे। यहाँ पे जो है फास्ट बॉलर्स को बहुत अच्छा हेल्प मिल रहा है, ना कि स्पिनर्स को। स्पिनर्स लास्ट मैच में भी जैसे अगर देखेंगे तो स्पिनर्स ने बहुत कम ही बॉलिंग की थी, ज़्यादा बॉलिंग नहीं की थी। यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो बॉलिंग कर रहे थे वो पूरे के पूरे फास्ट बॉलर्स ही यहाँ पे रहे थे। वेदर फोरकास्ट की बात करें तो उतना बारिश का अभी कोई चांसेस नहीं है इस गेम में, हमें पूरा गेम फोर डेज का होते हुए यहाँ पे दिखने का चांसेस ज़्यादा है। Final update, further toss update जो भी रहेगा आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। आप भी जुड़ सकते हो, जहाँ पे 745 लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं, आप भी चाहो तो जुड़ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो अभी बात कर लेते हैं यहाँ पे Auckland की। Auckland ने लास्ट मैच जीता था ओटागो के अगेंस्ट, एक इनिंग्स और एक सौ मतलब 129 रन है, one by an innings and 129 run, मतलब एक सौ उनतीस रन से जीता, प्लस एक इनिंग्स में भी इन्होंने बैटिंग नहीं की थी। और बहुत अच्छे फॉर्म में आ रही है Auckland लास्ट सीजन से भी। लास्ट बार भी मैंने आपको कहा था कि Auckland बहुत अच्छे फॉर्म में है और इन्होंने लास्ट सीजन एक ही मैच हारा हुआ था, वो था वेलिंगटन के अगेंस्ट, मतलब सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट्स के अगेंस्ट भी नहीं आ रहा था और ओटागो के अगेंस्ट भी नहीं आ रहा था। लास्ट मैच भी बहुत अच्छा करते हुए आ रहे हैं, मतलब लास्ट मैच भी बहुत बड़े मार्जिन से जीतते हुए आ रहे हैं। गुल्ट गुप्टिल, ग्लेन फिलिप्स और मार्क चैपमैन जो थे वो इनके लिए यहाँ पे मतलब की बैटर्स रहेंगे टॉप फोर में। रॉबर्ट ओडोनल, बेन हॉर्न और विलियम सोमरविले ये नीचे बैटिंग करते हुए अच्छा यहाँ पे स्कोर करके दे सकते हैं। बेन हॉर्न ने भी देखा था आपने लास्ट मैच में 160 की पारी खेली हुई थी एक इनिंग्स में बैटिंग करते हुए, तो बेन हॉर्न भी आपके लिए थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इस मैच के लिए भी। मैट मैक्यूअन, सोमरविले और काइल जेमिसन जो थे वो विकेट टेकर्स थे लास्ट सीजन में, और इनके टीम में बहुत सारे ऑलराउंडर्स हैं, तो अच्छी खासी बैटिंग डेप्थ है इनके पास। अब यहाँ पे नीचे बात करें इनके प्रोबेबल इलेवन की, तो इनका जो अभी जो स्क्वाड रिलीज़ हुआ है ना, मतलब उस स्क्वाड में कोई चेंजेस नहीं है, मतलब यही सेम स्क्वाड है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे सेम प्लेइंग इलेवन भी देखने को हमें मिलेगा, कोई चेंजेस मुझे लग नहीं रहा इनकी टीम में होगा, सेम टीम हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। माफ़ करना, यहाँ पे ओटागो लिख दिया है, हाँ ये इनका स्क्वाड है और यहाँ पे इनका फर्स्ट क्लास क्रिकेट का स्टैट्स भी दिया हुआ है। आप चाहे तो पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके इनका स्क्वाड एक मतलब स्टैट्स एक बार रेफर कर सकते हो। यहाँ पे जो मैंने दिया हुआ है वो इनका जो भी मतलब एक्शन है, बॉलिंग एक्शन, जो फास्ट बॉलर्स है, जो स्पिनर्स है, उनका यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि जो बॉलर बॉलिंग करेगा वो फास्ट बॉलर है या फिर स्पिनर है, ठीक है। तो चलो अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन की। प्रोबेबल इलेवन में आपको ग्रीम बेगिन, सीन सोलिया ओपन करते हुए दिख सकते हैं। वन डाउन पे गिलन फिलिप्स, टू डाउन पे रॉबर्ट ओडोनेल, उसके बाद Martin Guptill, Mark Chapman, Ben Horne, Kyle Jamieson, William Somerville, Andrew French, Ollie Pringle और बेन लिस्टर। और बेन लिस्टर मतलब देखो भाई, अब ये मत पूछना भाई यहाँ तो बारह प्लेयर हो गए, बेन लिस्टर को क्यों जोड़ लिया, क्यों, मैं आपको नीचे बताऊंगा।
अभी जो लास्ट मैच इनका हुआ था ना, यहाँ पे क्लियरली मैंने लिखा हुआ है बैटिंग सिर्फ एक ही इनिंग्स में की थी और बॉलिंग सिर्फ सेकेंड इनिंग्स में इन्होंने की थी, ठीक है। तो अभी अगर मतलब बॉलिंग दोनों इनिंग्स में की थी, बैटिंग सिर्फ एक इनिंग्स में इन्होंने की हुई थी। अब जो एक इनिंग्स में इन्होंने बैटिंग की उसका देखो यहाँ पे दिया हुआ है छः रन किया पहले इनिंग्स में, सत्रह रन जीरो विकेट। दूसरे इनिंग्स में बॉलिंग करते हुए पाँच विकेट। दूसरे इनिंग्स में इन्होंने बैटिंग नहीं की क्योंकि इनको बैटिंग करने का मौका मिला ही नहीं, इन्होंने मैच ही जीत लिया था एक इनिंग्स से, ठीक है। फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करते हुए ग्लेन फिलिप्स ने छः, रॉबर्ट ओडोनेल ने दस, Martin Guptill sixty five, Mark Chapman तीन, बेन हॉर्न ने वन सिक्सटी टू किया, Kyle Jamieson तीन रन प्लस पाँच विकेट फर्स्ट इनिंग्स में, सेकेंड इनिंग्स में तीन विकेट। सोमरविले को बॉलिंग बहुत कम मिली थी, दो ओवर या पाँच ओवर तक ही ये करते हुए दिखा था और इस मैच में भी ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि बॉलिंग करेगा सोमरविले। अगर स्पिन को सपोर्ट करेगा तभी यहाँ सोमरविले आपको मतलब अच्छा बॉलिंग करते हुए दिख सकता है। Right arm off break bowler है, बहुत अच्छा स्पिनर है, लेकिन पिच स्पिनर्स के लिए हेल्पफुल नहीं है, तो सोमरविले का थोड़ा यहाँ पे बॉलिंग से कम हो जाता है, लेकिन बैटिंग थोड़ा बहुत अच्छी करते हुए दिख सकता है। डेनरो फ्रेंस ने नीचे बैटिंग करते हुए 63 not out की पारी खेली, प्लस तीन विकेट लिए फर्स्ट इनिंग्स में और सेकंड इनिंग्स में एक विकेट निकाला हुआ था। ओली प्रिंगल ने एक विकेट फर्स्ट इनिंग्स में, एक विकेट सेकंड इनिंग्स में और अब आया बेन लिस्टर। यहाँ पे मैंने इसको बोल्ड भी किया हुआ है, देखो ये जो खेल रहा था ना यहाँ पे मैंने दिया हुआ है ये क्यों खेल रहा था। बेन लिस्टर खेला था मार्क चैपमैन की जगह पे, क्योंकि मार्क चैपमैन जो था वो कोविड नाइन्टीन के रिप्लेसमेंट चक्कर में यहाँ पे बेन लिस्टर को खिलाया गया था। अब मार्क चैपमैन का टेस्ट चल रहा था कोविड नाइन्टीन का, रिजल्ट्स के लिए वेट कर रहे थे, तो इसीलिए मार्क चैपमैन को खिलाया नहीं गया था। जब रिजल्ट्स निकला कि नेगेटिव है तो मार्क चैपमैन आ गया, बेन लिस्टर बैठ गया, इसीलिए दूसरे इनिंग्स में आपको बॉलिंग करते हुए नहीं दिखा। सिर्फ ग्यारह ही ओवर इसने फर्स्ट इनिंग्स में भी बॉलिंग की थी, तो आपको यहाँ से इस मैच में मेरे हिसाब से बेन लिस्टर नहीं खेलेगा, ओली प्रिंगल ही यहाँ पे खेल सकता है, या फिर ओली प्रिंगल की जगह पे बेन लिस्टर को अंदर लाया जा सकता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो क्या हुआ, सीन सोलिया आपके लिए फास्ट बॉलर है, काइल जेमिसन फास्ट बॉलर है, डेनरू फ्रेंस फास्ट बॉलर है, ओली प्रिंगल फास्ट है और बेन लिस्टर यहाँ से फास्ट है। सीन सोलिया ओपन कर रहा है, प्लस आपको रेगुलर बॉलिंग करते हुए दिख रहा है, तो अच्छा परफॉर्म करते हुए भी रहेगा, ये उम्मीद रख के मैं भी चल रहा हूँ। आप चाहो तो किसी और को भी प्रीफर कर सकते हो कैप्टन्स के लिए। देखो ग्रीम बेगिन अच्छा है, सीन सोलिया है, ग्लेन फिलिप्स है, मार्टिन गुप्टिल है, बेन हॉर्न है। मतलब बेन हॉर्न लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग मैं बता रहा हूँ बेन हॉर्न है, वरना मैं बेन हॉर्न को प्रीफर नहीं करता कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। काइल जेमिसन को भी आप कर सकते हो, डेनरू फ्रेंस को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन करके चल सकते हो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे फिर से स्टैट्स आ गया, स्टैट्स एक बार आप चेक कर सकते हो। मैं एक स्टैट्स के बारे में तो इसका कोई एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे CentralDistricts की। अब CentralDistricts ने क्या किया लास्ट मैच में, ये भी जीत के आ रहे हैं।
ये भी लास्ट मैच जो था वो सात विकेट से जीत के आ रहे हैं। और इनके मैचेस में भी क्या हुआ था, मतलब दो इनिंग्स में इन्होंने भी एक एक इनिंग्स में बैटिंग नहीं की थी। क्यों नहीं की थी मैं आपको नीचे बता दूंगा। अब इनका जो था एजाज पटेल नहीं खेलेगा, एडम मिल्ने नहीं खेलेगा, बेन व्हीलर नहीं खेलेगा। अब इनके साथ साथ भाई एक और जुड़ गया ब्लेयर टिकनर, जो कि लास्ट मैच में खेला हुआ था, लेकिन लास्ट मैच में इसको थोड़ा इंजुरी हो गया तो ये भी इस मैच में नहीं खेलेगा। अब आप ब्लेयर टिकनर को अगर आपने पिक किया हुआ है तो निकाल दो, ब्लेयर टिकनर भी आपको खेलते हुए नहीं दिखेगा। ये इनका डिक्लेयर्ड स्क्वाड है, यहाँ पे स्क्वाड दिया हुआ है। तो स्क्वाड में लास्ट टाइम जो स्क्वाड था वही स्क्वाड है, कोई चेंजेस नहीं, सिर्फ ब्लेयर टिकनर जो था उसका नाम यहाँ से हटा दिया गया है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे अगर बात करें इनके प्लेइंग इलेवन की, तो भाई प्लेइंग इलेवन में देखो डीन क्लीवर है, रॉस टेलर है, टॉम ब्रूस है, डॉग ब्रेसवेल है, और उसके बाद आएगा आपको, और यही इनके स्क्वाड में से सिर्फ ग्यारह प्लेयर खेलते हुए दिखेंगे बारह में से। तो देखो डीन क्लीवर, रॉस टेलर, उसके बाद आएगा आपके लिए, एक मिनट माफ कर, ये साला नोटिफिकेशन बहुत दिक्कत देता है भाई। Dean Cleaver, Ross Taylor, Tom Bruce, Doug Bracewell, George Walker, Seth Rance, Brad Scullion, Greg Hay, Raymond Tooley, Will Young. और यहाँ पे देखो ब्लेयर टिकनर की जगह पे जॉय फील्ड को लाने का चांसेस ज़्यादा है। अभी मुझे लगता है कि डिबट करेगा जॉय फील्ड, बहुत अच्छा बॉलर है, फास्ट बॉलर है जॉय फील्ड। या फिर इसकी जगह पे अगर एक्सपीरियंस को कोई ये चाहेंगे तो ये भी फास्ट बॉलर प्लस ऑलराउंडर है क्रिस्टियन लेपर्ड, लेपर्ड को भी यहाँ पे खेलने का मौका मिल सकता है। अब यहाँ पे इनकी देखो, इन्होंने सिर्फ सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग की और बॉलिंग सिर्फ फर्स्ट इनिंग्स में की, और इनका जो फर्स्ट इनिंग्स का बैटिंग और सेकेंड इनिंग्स का जो बॉलिंग था वो यहाँ पे कैंसिल हो गया था बारिश की वजह से। तो इसीलिए इन्होंने भी मान के चलेंगे कि एक ही इनिंग्स में बैटिंग की है और एक ही इनिंग्स में बॉलिंग की है। अब वो कौन सा, वो यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो अभी यहाँ से जॉर्ज वार्कर ने 96 किया, ग्रेग हे ने 93 किया। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था ग्रेग हे बड़ा करते हुए दिख सकता है और इसने किया भी था। Will Young ने 43 not out, Ross Taylor duck out हुआ था, टॉम ब्रूस 4 not out था और ये मैच खत्म हो गया था यहाँ पे। अब डीन क्लीवर, बहुत लोग इसको छोड़ रहे हैं क्योंकि इसके पॉइंट्स सेक्शन में पॉइंट्स कुछ दिखा नहीं रहा है ड्रीम इलेवन के अंदर, तो सोच रहे हैं कि प्लेयर कुछ परफॉर्म नहीं कर रहा, लेकिन इसको बैटिंग करने का मौका मिला ही नहीं भाई। बैटिंग करने का मौका मिलता तो अच्छा करते हुए दिख जाता आपको डीन क्लीवर। उसके बाद स्कमलियन है, स्कमलियन भी बैटिंग अच्छी खासी कर लेता है, लेकिन इसको भी मौका नहीं मिला। तीन विकेट इसने लिया हुआ था। डॉग ब्रेसनेल ने दो विकेट, ब्लेयर टिकनर इंजूर हो गया जीरो विकेट, इसका छोड़ देते हैं ब्लेयर टिकनर का। उसके बाद आएगा आपके लिए सेथ रेंस, तो सेथ रेंस ने यहाँ से दो विकेट लिया है, रेमोन टूले ने एक विकेट यहाँ पे लिया हुआ था। अब यहाँ पे इनका स्क्वाड प्लस इनका बॉलिंग एक्शन मैंने दिया हुआ है। Right arm off break bowler है, जरूरत पड़ने पे ग्रेग हे बॉलिंग कर सकता है, तगड़ा स्टैट्स है, देख सकते हो। डॉग ब्रेसवेल विकेट सेक्शन से बहुत अच्छा है, मतलब इंटरनेशनल रिप्रेजेंट करता है तो आपको अच्छा करते हुए जरूर दिखेगा। टॉम ब्रूस जरूरत पड़ने पे बॉलिंग कर सकता है, right arm off break bowler. Dean Cleaver का भी देखो एवरेज 41 का है, तो ये भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन रहेगी आपके लिए। जॉय फील्ड फास्ट बॉलर है, मतलब देखो यहाँ पे जिसका आपको नहीं दिखेगा ना, बगल में कुछ भी लिखा हुआ नहीं दिखेगा ना, तो वो मान लो वो पेसर्स हैं, जो स्पिनर्स हैं उनका मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है।
क्रिस्टियन लेपर्ड जॉयफील्ड अगर डिबट करेगा तो अच्छी ऑप्शन है आपके लिए, ग्रैंड लीग के लिए एक डिफरेंशियल पिक का काम कर सकती है, बहुत अच्छा बॉलर भी है, क्या पता डिबट में बड़ा करते हुए भी दिख सकता है। लेपर्ड की बात करें तो इसने फर्स्ट क्लास में सिर्फ तीन ही मैचेस खेले हैं, पांच इनिंग्स में 153 रन किया है 38 के एवरेज से, चार इनिंग्स में बॉलिंग की है, दो विकेट इसने लिया हुआ है। ये भी आपके लिए right arm medium fast bowler है क्रिस्टियन लेपर्ड। सेथ राइंस की बात करें तो ये भी इंटरनेशनल रिप्रेजेंट करता है, रॉस टेलर है, जॉर्ज वार्कर है, Will Young है। अब यहाँ से रेमोन टूले डिसेंट बॉलर है, उतना कुछ खास नहीं। सेथ राइंस आपके लिए अच्छी पिक हो सकती है, स्कमलियन आपके लिए अच्छी पिक हो सकती है। रन्स देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ 12 मैचेस 27 इनिंग्स में 1040 रन इसने बनाया हुआ है, 41 के एवरेज से। 19 इनिंग्स में बॉलिंग की है, 15 विकेट इसने निकाला हुआ है स्कमलियन ने। ये भी फास्ट बॉलर है, मतलब पेसर है। अब रॉस टेलर की बात करें तो लास्ट मैच में डकआउट था, मतलब जो लास्ट का जीरो में निकला वो इस मैच का हीरो भी बन सकता है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी बहुत अच्छी पिक है। टेले जैसे आपको बताया था आ, एक डिसेंट बॉलर है, आप चाहो तो प्रीफर कर सकते हो या फिर ड्रॉप करके भी चल सकते हो। जॉर्ज वार्कर आपके लिए बहुत अच्छी पिक हो सकती है, लेकिन बॉलिंग नहीं करेगा। लास्ट मैच में भी इसने बॉलिंग नहीं की थी और इस मैच में भी उम्मीद नहीं है इस पिच पे बॉलिंग करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे स्पिनर्स को सपोर्ट नहीं कर रहा है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, तो मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है कि बॉलिंग नहीं करेगा। 99 मैचेस 177 इनिंग्स 4985 रन्स किए हैं, एवरेज 29 का है। और ये जो है ना जॉर्ज वार्कर का हंड्रेड मैच है, मतलब सेंचुरी लगाने वाला है मैचेस में, सवा मैच ये खेलने वाला है यहाँ से। और एक चीज़ और बताना भूल गया, इनके टीम से जो है रॉबर्ट ओडोनेल, रॉबर्ट ओडोनेल का फिफ्टियथ मैच है ये, ठीक है। तो ये दो प्लेयर पे थोड़ा ध्यान रखना क्योंकि इनके लिए बहुत बड़ा दिन है, तो अच्छा करते हुए जरूर दिख सकते हैं। उसके बाद Will Young आता है, Will Young भी बहुत अच्छा बैट्समैन है यहाँ पे, मतलब क्लास बैट्समैन है, बहुत अच्छी बैटिंग करता है Will Young, plus जरूरत पड़ने पे बॉलिंग भी करते हुए दिख सकता है। Right arm off break bowler है, 75 मैचेस 124 इनिंग्स में 4788 रन्स किए हुए हैं 42 की एवरेज से। ये दोनों जो है जॉर्ज वार्कर और Will Young आपके लिए बैटिंग ऑलराउंडर्स है, मतलब बॉलिंग ऑलराउंडर्स नहीं है, बैटिंग ऑलराउंडर्स है, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए आपको कभी भी दिख सकते हैं। अब ग्रेग है जो था वो लास्ट सीजन का हाईएस्ट रन स्कोरर था इनकी टीम के लिए, 454 रन इसने किए थे। लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था जब इनका लास्ट मैच हमने कवर किया था। स्कमलियन ने 418 रन किए थे और 8 विकेट लिए थे 6 मैचेस में लास्ट सीजन का। डीन क्लीवर ने क्या किया, 39 की एवरेज से 423 रन किया था लास्ट सीजन में, लेकिन इस सीजन में पहला मैच में इसको बैटिंग करने का मौका मिला ही नहीं डीन क्लीवर को। अब यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्शंस की मैं बात करूँ भाई तो देखो ग्लेन फिलिप्स है, रॉस टेलर है, ग्रेग हे है, मार्टिन गुप्टिल है, जॉर्ज वार्कर है, सीन सोलिया है। अब आप इनमें से किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन करके चल सकते हो।
और फिलहाल के लिए मैंने ये डेमो टीम यहाँ पे बनाई हुई है, लेकिन एक चीज़ याद रखना, मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं ये टेस्ट मैचेस में नहीं खेलता, इसका टीम आपको नहीं मिलेगा। टीम आपको वीडियो के एनालिसिस से और परफॉर्मेंस देखकर, पिच रिपोर्ट वगैरह देखकर आपको पिक करना पड़ेगा अपना प्लेयर्स। मैं यहाँ पे कोई टीम नहीं देने वाला हूँ इस वीडियो का, क्योंकि मैं जो है टेस्ट मैचेस वगैरह मैं खेलता ही नहीं हूँ। अगर मैं खेलता ही नहीं हूँ तो आपको टीम देने का कोई मतलब बनता नहीं है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे टीम नहीं दे रहा हूँ फिलहाल के लिए। ये मेरी डेमो टीम मान के चलो, अगर मैं खेलता तो ये टीम के साथ मैं जाता, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन में मैं अभी भी कंफ्यूज हूँ। मेरे पास देखो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, टेलर है, ग्रेग हे है, मार्टिन गुप्टिल है, ग्लेन फिलिप्स है, बेन हॉर्न है, डॉग ब्रेसवेल है। अब इतने सारे प्लेयर्स हैं, मैं किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करके चलूँ, थोड़ा दिक्कत वाली बात है। लेकिन वार्कर यहाँ से ओपन कर रहा है, सीन सोलिया एक बहुत अच्छी ऑप्शन है, ओपन कर रहा है, प्लस पूरे ओवर्स डालते हुए दिखेगा, प्लस पेसर है, ठीक है। अब यहाँ से वार्कर की बात करें भाई तो वार्कर स्पिनर है, बॉलिंग करेगा या नहीं करेगा कंफर्म नहीं है यहाँ पे, तो वार्कर को बनाना थोड़ा रिस्की भी हो सकता है। जेमिसन का एक अच्छा ऑप्शन है, डेनरू फ्रेंड्स का एक अच्छा ऑप्शन है, जो लोअर ऑर्डर में अच्छी बैटिंग भी कर लेंगे, प्लस आपको पेस बॉलिंग का ऑप्शन भी दे रहे हैं। और अगर रेप्यूटेशन के हिसाब से जाएंगे तो Ross Taylor, Martin Guptill, Glenn Phillips, ये तीन बहुत अच्छे ऑप्शंस बैटिंग साइड से हो सकते हैं। लेकिन कोशिश करना कि ऑलराउंडर और बॉलर्स में जाने की यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन पे, क्योंकि पिच जो है वो बॉलर्स को सपोर्ट कर रहा है, बैट्समैन को नहीं कर रहा है, तो बॉलर्स में और ऑलराउंडर्स में जाने की कोशिश करना। Captain Solia, vice captain Ferns या जेमिसन या फिर डॉग ब्रेसवेल के साथ भी जा सकते हो, या फिर वार्नर वार्कर के साथ भी आप जा सकते हो, ठीक है। कुछ सजेशंस रहेगा तो मैं ज़रूर दूंगा टेलीग्राम पे, जुड़ना चाहते हो तो जुड़ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फाइनल अपडेट आपको वहीं पे मिलेगा। तो चलो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना अगर चैनल को नहीं किया है। कुछ भी सजेशंस चाहिए तो कमेंट करके बता देना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।